हाय दोस्तों, आज मैं फिर आपके लिए कुछ ऐसे शब्द लेकर आया हूं जिसको जाने बिना आप अपने अंग्रेजी को अच्छा नहीं बना सकते। आज मैं आपको चलाने की अंग्रेजी बताने वाला हूं। अलग-अलग चीज़ों को चलाने की अलग-अलग अंग्रेजी होती है। आज हर किसी के पास मोबाइल है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, मशीन है, मिक्सी है। तो ये सारे डिवाइस जो उपकरण कहलाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस या फिर मशीन हो जिसे हम संचालित करते हैं, चलाते हैं, तो ऐसे चीज़ों को चलाने के लिए हम लोग ऑपरेट कहते। क्या कहते? ऑपरेट। अगर आपको कहना है कि मेरा कंप्यूटर मत चलाओ, don't operate my computer, ठीक है। अगर आप ये कहते हैं कि मुझे मिक्सी चलाने नहीं आता, I don't know how to operate this mixie, तो वहां ऑपरेट होगा। अगर आप क्लासरूम में हैं, कोई स्टूडेंट मोबाइल चला रहा हो, तो आप उसे इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं, नेवर ऑपरेट अ मोबाइल या don't operate a mobile in classroom, this is not good. Okay, simple सी बात है। तो आज के बाद से आप इन सारी चीजों को चलाने के लिए क्या यूज करेंगे? ऑपरेट। आइए देखते हैं अब हम जमीन पे हम लोग बहुत कुछ चलाते हैं, बहुत सारे वाहन चलाते हैं। तो अभी हम लोग सबसे पहले देखेंगे साइकिल चलाना, मोटरसाइकिल चलाना या घोड़े की सवारी करना या ऊंट की सवारी करना, जिसमें हम अपने पांव को दोनों तरफ अलग करके खुद के लिए चलाते हैं, खुद की सवारी करते हैं। तो ऐसे चलाने को हम राइड कहते, R I D E, ride. Ride का मतलब सवारी करना। अगर किसी को कहेंगे पानी में साइकिल मत चलाओ, don't ride a bicycle in water, ए तुम अभी स्कूटी मत चलाओ, don't ride a scooty now. अगर आप किसी को बोलोगे मुझे मोटरसाइकिल चलाने नहीं आता है, I don't know how to ride a motorcycle और मोटर बाइक। घोड़ा दौड़ाओ, ride अ हॉर्स, इसीलिए हॉर्स राइडिंग होता है। आ रही है बात समझ में? तो इन सारी चीजों को चलाने के लिए आप क्या यूज करेंगे? राइड यूज करेंगे। आई बात समझ में? अब आइए हम लोग देखते हैं जमीन पर ही तीन चक्कों से ज्यादा, यानी तीन चक्कों से लेकर बहुत सारे चक्कों के जो वाहन होते हैं उसको चलाने के लिए हम क्या यूज करेंगे। चाहे बस हो या ट्रेन हो या ट्रक हो या कार हो या लॉरी हो या ट्रैक्टर हो या बैलगाड़ी ही क्यों ना हो या तांगा क्यों ना हो या टमटम क्यों ना हो, इस तरह के वाहनों को जिसको हम खुद संचालित करते हैं, ऐसे वाहनों को चलाने के लिए हम ड्राइव का यूज करते हैं, which is very common that you know already. Car चलाओ, ड्राइव अ कार, कार मत चलाओ, don't drive a car. I don't know how to drive a tractor, मुझे ट्रैक्टर चलाने नहीं आता है। I don't know how to drive this bullock cart, मुझे ये बैलगाड़ी चलाने नहीं आता। ठीक है, तो चलाने की अंग्रेजी यहां क्या हो गई? ड्राइव हो गई। बात समझ में आ रही है? बहुत ही मजा आने वाला है और आपकी अंग्रेजी और भी अच्छी होने वाली है। अब आने वाले दिनों में मैं ऐसे ही कुछ छोटे-छोटे सेंटेंसेस को लेकर आऊंगा जो आपको बहुत ही आसान तरीके से अंग्रेजी बोलने के लिए प्रेरित भी कर देगा और काबिल भी बना देगा। अब हम लोग देखेंगे पानी में, पानी में क्या चलाते हैं हम? नाव चलाते हैं या बड़े-बड़े जहाज चलाते हैं? जब हम पानी में छोटे-छोटे नाव चलाते हैं जिसको हम अपनी मेहनत से चलाते हैं, अपनी ताकत से, या तो चप्पू की मदद से या बांस की मदद से, मछुआरे लोग चलाते हैं, खेवते हैं उसको, तो नाव को कहते हैं बोट। नाव को क्या कहते हैं? बोट। बोट मीन्स नाव। और जब हम उसको चलाएंगे अपनी मेहनत से तो हम इसको करेंगे R O W row. Row मतलब खेवना। तो अगर आप किसी को बोलना है नाव चलाओ, row a boat, I don't know how to row a boat. Hey, don't row a boat in rainy season because it is very difficult for you.
ठीक है, तो ये हम अपनी मेहनत से चला रहे थे इसलिए रो कहलाया। लेकिन जब बड़े बड़े जहाज हैं, कार्गो हैं, बहुत बड़े बड़े जहाज हैं जो हम अपनी मेहनत से नहीं चला सकते, अपने मैनुअल फोर्स से नहीं चला सकते, तो हम क्या करते, या तो वो हवा के दबाव से चलता है। पहले जमाने में बड़े बड़े जहाज थे जिसके ऊपर टारपॉलिन लगा होता था, उसको एक डायरेक्शन से रस्सी से बांधते थे, घुमाते थे, तो हवा के दबाव से वो चलता था, उसमें हम अपनी मेहनत नहीं करते थे, दिमाग लगाते थे। और आज भी वैसे बड़े बड़े जहाज चलते हैं जो टरबाइन से चलते हैं, स्टीम इंजन है या फिर मशीन से चलते हैं। बड़े बड़े जहाज को जिसमें हम अपनी मैनुअल, अपनी मेहनत नहीं लगाते, टेक्निक से चलाते हैं, इंजन से चलाते, टरबाइन से चलाते हैं, तो ऐसे जहाजों को चलाने के लिए सेल का यूज होता है। बड़े बड़े जहाज को हम शिप कहते, कार्गो कहते। तो जब आप किसी को बोलेंगे पानी का जहाज चलाओ, sail a ship, sail a ship, है ना, sail a ship, sail a cargo, समझ में आ रही है बात? तो पानी के बड़े बड़े जहाजों को चलाना है तो सेल, और खुद से नाव चलाना है तो रो। अब आइए हवा में चलते हैं। हवा में भी हम चलाते हैं, हवाई जहाज चलाते हैं, हेलीकॉप्टर चलाते हैं, है ना। तो हवाई जहाज चलाने को, हवा में किसी भी वाहन को चलाने के लिए हम एविएट का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? एविएट, यानी हवाई जहाज चलाओ, एविएट एंड एरोप्लेन। हेलीकॉप्टर चलाओ, एविएट हेलीकॉप्टर। इसीलिए एविएशन डिपार्टमेंट होता है जहां पे इस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है, इस तरह के काम होते हैं, ठीक है दोस्तों। और चाहे आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो या फिर आम जिंदगी में बोलना चाहते हो, सही बोलना तो हर किसी का अधिकार है और वो अधिकार अब आपको मिल रहा है। आप आराम से बोलिए। आने वाले दिनों में ऐसे ही मैं और सारे शब्दों को लेकर आता रहूंगा आपके बीच। तब तक के लिए धन्यवाद।